तो भाई साहब कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि यार बहुत ही अच्छे होंगे। तो यार आज की जो वीडियो है ना वो यार बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि यार आज हम बनाने वाले हैं पानी से गैस। तो यार आप ही सोचो पानी से आज हम बनाएंगे गैस। तो यार पानी से हम गैस किस प्रकार से बनाएंगे ये दोस्तों हम आपको पूरी डिटेल देंगे। और जो आज हम गैस बनाने वाले हैं ना ये दोस्तों बिल्कुल सरल तरीके से बनने वाली है। और दोस्तों इस गैस को हम आपको यूज़ करके भी बताएंगे। एक नंबर का प्रोजेक्ट है, बहुत ज़्यादा सस्ता है और बिल्कुल सरल तरीके से बनने वाला है और बहुत ही कम बजट में बनने वाला है। तो चलिए फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पानी से गैस बनाने के लिए हमें सबसे पहले आवश्यकता होगी ड्रम की। तो यार ये वाला ड्रम है बीस लीटर वाला ड्रम। तो ये देख लीजिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो जो गैस बनेगी ना वो यार बिल्कुल अच्छे तरीके से बनेगी। और अगर दोस्तों आपके पास कोई छोटा वाला ड्रम हो वो भी आप ले सकते हो, लेकिन यार आपको एक बात का ध्यान रखना होगा इसके अंदर, इसके ऊपर दोस्तों जो चूड़ी वाला ढक्कन है वो ज़रूर होना चाहिए, ताकि यार हम इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से बंद कर पाए। तो आप कोई भी कोई डब्बा लो दोस्तों, आप छोटा मोटा डब्बा भी लो ना तो लगभग दोस्तों वो 10 लीटर का तो होना चाहिए और यार उसका ढक्कन होना चाहिए चूड़ी वाला। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो हमने इस ड्रम के ढक्कन के ऊपर एक रिफिल अटैच कर दी है, यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों। और इस रिफिल को हमने फेविक्विक की सहायता से अच्छी तरीके से चिपका दिया है और जो इस ड्रम के अंदर गैस बनेगी ना वो दोस्तों बिल्कुल भी यहाँ से लीक नहीं होगी। और अब इस रिफिल का आगे हम अटैच करेंगे एक पाइप। तो आप लगभग दोस्तों एक मीटर लंबी पाइप ले लीजिए और जो हमारी ये रिफिल है इसके आगे अटैच कर दीजिए। तो दोस्तों अब हमें आवश्यकता होगी आधे इंची के टी सॉकेट की। तो ये देख लीजिए दोस्तों ये रहा आधे इंची का टी सॉकेट। और अब हम इस टी सॉकेट को लगाएंगे जो ये हमारा पाइप है इसके आगे। तो यहाँ पर इस टी सॉकेट को अच्छे तरीके से अटैच कर देंगे। और अब हमें एक छोटा वाला पाइप का टुकड़ा और कट कर लेना है और फिर जो ये टी सॉकेट का आगे वाला मुंह है यहाँ पर हम इसको अटैच कर देंगे। बिल्कुल अच्छे तरीके से अटैच कर देना है आपको। और दोस्तों अब आपको लेना है एक वॉल्व, ये वॉल्व। तो दोस्तों ये वाला वॉल्व हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि यार जब इसके अंदर गैस बनेगी ना तो यार उसको मेंटेन करने के लिए, यानी कि दोस्तों उसको कंट्रोल करने के लिए, कम या ज़्यादा करने के लिए, तो यार इसका यूज़ हम करेंगे। तो चलिए यार जो ये पाइप है इसके आगे हम इसको लगा देंगे बिल्कुल यहाँ पर। तो दोस्तों इस वॉल्व के आगे हम एक और पाइप अटैच कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लगा देंगे एक और पाइप। और अब जो इस दूसरी साइड वाला पाइप का मुंह है इसको हम अटैच करेंगे गैस चूल्हे के ऊपर। तो यार ये वाला गैस का चूल्हा आराम से आपको घर पर ही उपलब्ध हो जाएगा। और जो इसका दूसरे साइड वाला पाइप का मुंह है इसको हम यहाँ पर लगा देंगे। जो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों सॉकेट होता है गैस के चूल्हे पर, इसको हम यहाँ पर अटैच कर देंगे अच्छे तरीके से। सो गाइस अब हम आवश्यकता होगी एक ट्यूब की। तो यार इस ट्यूब को हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि यार जब इसके अंदर गैस बनेगी तो यार उस गैस को स्टोर करने के लिए हमें किसी चीज़ की आवश्यकता होगी। तो यार ट्यूब एक बढ़िया ऑप्शन है क्योंकि यार ये ट्यूब आराम से फूल जाता है और इसके अंदर हम ज़्यादा गैस स्टोर कर पाते हैं। तो यार ये मेरे पास बड़ा ट्यूब है, तो यार आप थोड़ा छोटा ट्यूब भी ले सकते हो, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, जो ये ट्यूब होता है उसका अंदर वाला जो वॉल होता है उसको आपको निकाल देना है और जो ये सादा वाला ट्यूब होता है इसको हम यूज़ में लेंगे। तो चलिए इस ट्यूब का अब हम करेंगे कलेक्शन।
तो जो ये वाला टी सॉकेट है ना, ये पाइप वाला टी सॉकेट, तो यार यहाँ पर हम लगाएंगे एक पाइप। तो चलिए यहाँ पर ये छोटी वाली पाइप लगा देते हैं और फिर इस पाइप को हम सीधा लगा देंगे जो ये ट्यूब का ये मुंह है यहाँ पर। तो ये आप देख सकते हो हमने टी सॉकेट के आगे पाइप को अटैच कर दिया है और इस पाइप का जो दूसरी साइड वाला मुंह है इसको हम अटैच करेंगे जो ये हमारी ट्यूब है ना, इस ट्यूब के ऊपर देख लीजिए दोस्तों यहाँ पर ये लगी हुई है एक रिफिल छोटी सी। तो यार इसके अंदर आता है एक वॉल्व, उस वॉल्व को आपको निकाल देना है और फिर जो ये पाइप है इस पाइप को हम यहाँ पर अटैच कर देंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से। गैस यहाँ से बिल्कुल भी लीक नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों हमारा पूरा प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए यार अब हम आपको बताते हैं कि यार ये वाला प्रोजेक्ट हमारा काम कैसे करेगा। तो दोस्तों जो ये 20 लीटर वाली कैन है इसके अंदर बनेगी गैस और फिर दोस्तों वो गैस जाएगी सीधा इस पाइप के द्वारा इस टी सॉकेट के अंदर। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों ये एक टी सॉकेट और यहाँ पर जो इसका टी सॉकेट का ऊपर वाला मुंह है ना, ये दोस्तों सीधा अटैच है जो ये हमारी ट्यूब है ना इसके साथ। तो जैसे गैस बनेगी इस ट्यूब के अंदर स्टोर हो जाएगी। और फिर दोस्तों जो इस टी सॉकेट के सामने वाला सॉकेट है ना, यहाँ पर आप देख लीजिए, तो दोस्तों यहाँ पर हमने एक और पाइप लगा दिया है और इसको हमने सीधा अटैच कर दिया जो ये हमारा गैस चूल्हा है उसके साथ। तो यार सीधा जो ये इसके अंदर गैस बनेगी ना वो दोस्तों इस ट्यूब के अंदर स्टोर हो जाएगी और फिर जो ये गैस बनी है इस गैस को हम इस चूल्हे की सहायता से काम में ले पाएंगे। तो दोस्तों हमने नूडल्स ले लिए ताकि यार हम आपको एक अच्छे तरीके से बता पाए कि यार जो ये हमारी गैस है वो किस तरीके से काम करती है और इसको हम उपयोग करके भी बता पाए ताकि यार आपको एक अच्छा आइडिया हो जाए। तो इनको हम यहाँ पर बनाएंगे, वो तो बाद में बनाएंगे और अब हम आपको बताएंगे कि यार ये वाली गैस बनेगी कैसे। तो यार गैस बनने के लिए इसके अंदर आएगी दो चीज़ें काम में। ये है दोस्तों पानी से भरा हुआ कैन और इधर है दोस्तों calcium carbide. ये है दोस्तों calcium carbide के स्टोन। अब यहाँ पर देख लीजिए जो गैस वेल्डिंग वालों की दुकान होती है वहाँ पर दोस्तों ये आपको मिल जाएंगे और दोस्तों जो हार्डवेयर की शॉप होती है वहाँ पर भी दोस्तों ये आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों calcium carbide और पानी को मिलाने पर दोस्तों बनती है C2H2 गैस यानी कि acetylene gas. तो चलिए दोस्तों अब जो ये पानी की कैन है इसका ढक्कन हम खोल लेंगे और इसके अंदर दोस्तों हम डालेंगे calcium carbide के स्टोन। तो मेरे हिसाब से दोस्तों इतने बहुत है टुकड़े। तो चलिए दोस्तों अब हम डालने वाले हैं इसके अंदर पानी। तो इसको हम आधा पानी से भर देंगे। तो ये आप देख लीजिए दोस्तों गैस बनना स्टार्ट हो चुकी है। तो इतना पानी बहुत है और अब हम इसको अच्छे तरीके से बंद कर देंगे, बिल्कुल टाइट बंद करेंगे।
आप देख सकते हो दोस्तों इसके अंदर गैस बन रही है। आप यहाँ पर देख लीजिए, बिल्कुल अच्छे तरीके से इसके अंदर गैस बन रही है। और जो ये गैस है वो दोस्तों इस ट्यूब के अंदर भी स्टोर हो रही है। आप देखिए बिल्कुल आराम से गैस बन रही है। भाई जूम कर यहाँ पर देखो, आप यहाँ पर देखिए दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यार अपनी गैस बन चुकी है और ये ट्यूब यार पूरा भर चुका है। और आप देख लीजिए दोस्तों ये वाला प्रोजेक्ट यार बिल्कुल एकदम अच्छी तरीके से काम किया और जो ये गैस है वो दोस्तों बन चुकी है। लेकिन यार अब है गैस को चेक करने की बारी कि यार ये चलती भी है या नहीं। तो चलिए दोस्तों अब हम करने वाले हैं इसको चेक कि यार ये किस तरीके से काम करता है और इसकी गैस की यार जो लपटें है वो यार कितनी बड़ी है। तो चलिए दोस्तों अब हम करने वाले हैं इसको चेक। तो यहाँ पर आप देख लीजिए जो ये गैस है ये यार बिल्कुल अच्छे तरीके से जल रही है। भाई साहब यार सर्दी का मौसम है और मज़ा आ गया आराम से। जो ये अपना प्रोजेक्ट है यार ये बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आग यार बिल्कुल अच्छे तरीके से जल रही है और जो ये गैस का ऊपर वाला होता है ना यार ये इसके अंदर काम नहीं कर रहा। तो यार बिना हम इसके इसको आराम से चला रहे हैं और तो भी ये आराम से चल रहा है, आप देख लीजिए दोस्तों। और आप सोच रहे होंगे कि यार नीचे कोई कलेक्शन, आप देख लीजिए कोई भी कलेक्शन नहीं है नीचे, और तो भी देख लीजिए दोस्तों ये बिल्कुल अच्छे तरीके से जल रही है इसके अंदर आग। तो चलिए दोस्तों अब हम बनाएंगे नूडल्स इसके ऊपर, तो फटाफट से बनाते हैं। तो भाई साहब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, और अब इसको थोड़ी देर रहने देंगे ताकि जो ये पानी वो ये दोस्तों गर्म हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो अपनी मैगी बनकर तैयार हो चुकी है और यार अभी भी इसके अंदर आग जल रही है। तो यार है ना एक नंबर की चीज़। यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों जो अपना प्रोजेक्ट है ये यार एक नंबर है। तो दोस्तों यार ये वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो क्या करना है, वीडियो को आपको करना है लाइक, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो चलिए दोस्तों मिलता है ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में।